तो बालक सीबीएसई बोर्ड्स एग्जाम को टारगेट करते हुए साइंस के लिए भी एक अलग playlist बना दिए हैं। मैथ्स का फुल चैप्टर बालक अपलोड तो हो ही रहा है, साइंस का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बालक उसको हम लोग चैप्टर वाइज डिस्कस कर रहे होंगे। और जो सारा क्वेश्चन का जो बालक एक अलग playlist, playlist है उसका नाम है class10science करके, तुम जाकर के विजिट कर सकते हो। हम कोशिश करेंगे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डलवा दें। बात क्लियर है ना? तो पिछला जो वीडियो पार्ट था बालक उसमें हम लोग लाइट से रिलेटेड हॉट्स क्वेश्चन देखे थे, यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे थे जिसका चांस होता है इस बार बोर्ड में आने का। सारा जो क्वेश्चंस बालक इस playlist में होगा वो सारा रिसर्च बेस्ड होगा, मतलब कि बहुत बारीकी से उसे ढूंढा जाएगा। जो क्वेश्चंस बच्चे ज़्यादातर गलत करते हैं या आज का जो पैटर्न है कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आने का, बोर्ड जो है वो आजकल कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा फोकस कर रहा है, तो वैसे क्वेश्चंस को सेलेक्ट किया जाएगा। तुम्हारा काम ये होगा कि अच्छे से चैप्टर को पहले रिवाइज करोगे, अच्छे से थ्योरी पढ़ोगे जहां भी पढ़ते हो, और उसके बाद फिर इस क्वेश्चंस को एक बार जरूर प्रैक्टिस कर लेना board exam देने से पहले या स्कूल का भी जो एग्जाम है उसको देने से पहले एक बार इसे जरूर प्रैक्टिस करते चलना। प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चन देखो, थ्योरी कितना भी बढ़िया से पढ़ लिया जाए, जब तक क्वेश्चन के साथ हम लोग नहीं भिड़ेंगे यानी क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करेंगे, अच्छा स्कोर नहीं हो पाएगा, है ना। तो सारे क्वेश्चंस को बारीकी से तुम आंसर करते चलोगे। हम जितना भी इस playlist में वीडियो होगा वो सारा प्रीमियर होगा एक ही टाइम पर, 8:30। हम तुमको टाइम बता दे रहे हैं बालक, 8:30 में, है ना, 8:30 डेली रात को ये वीडियो जो है ना वो प्रीमियर होते रहेगा। कोशिश किया जाएगा डेली, बट किसी दिन ना भी हो सकता है, लेकिन कोशिश किया जाएगा कि ये जो, अ, वीडियो चल रहा है ये रेगुलर रहे। क्लियर है ना? तो स्टार्ट करते हैं बालक। हम प्रीमियर में देख रहे हैं कौन बच्चे कितना सही आंसर दे पा रहे हैं। तुम भी डेली काउंट करोगे कि कितना क्वेश्चन में तुम कितना सही कर पा रहे हो। धीरे धीरे प्रैक्टिस करते जाओगे, इंप्रूव हो जाओगे, है ना। चलो यार, फर्स्ट क्वेश्चन हम तुमको दे रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बता दो, बड़ा ही इजी क्वेश्चन है। The number of images observable between two parallel mirror, मतलब दो पैरेलल मिरर अगर रखा जाए, दो पैरेलल मिरर हो, मिरर हो इस तरीके से, और इसके बीच में कोई ऑब्जेक्ट आए तो उसका नंबर ऑफ इमेज कितना बनेगा ये तुमको बताना है। दो पैरेलल मिरर के बीच में अगर किसी ऑब्जेक्ट को रखा जाए, दो पैरेलल मिरर के बीच में, तो कितना हम लोग इमेज ऑब्जर्व कर सकते हैं वहां पर, कितना इमेज हम लोग को देखने को मिलेगा, है ना। सलून वगैरह में बालक तुम देखे होगे ऐसा सीन, है ना। जो लोग ऑप्शन नंबर डी टिक कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, है ना। बहुत इमेज तुमको दिखेगा, तुम देखते रह जाओगे, पूरा देखते रह जाओगे पीछे तक। सलून वगैरह में तुम देखे होगे कि जब तुम पीछे देखते हो ना तो मल्टीपल इमेज दिखता है, एक इधर मिरर होता है, एक बैक में मिरर होता है ज़्यादातर, है ना, ताकि बैक वाला भी कटिंग तुमको दिखे। तो अब तुम इसमें ये दो प्ले, प्लेन मिरर के बीच में तुम ऑब्जेक्ट की तरह हो, तुम्हारा इमेज बन रहा है, काउंट करोगे इमेज ना पीछे वाले मिरर में या आगे वाले भी मिरर में अगर तुम काउंट करोगे तो तुमको बहुत सारा इमेज दिखेगा, बहुत सारा, काउंट नहीं कर पाओगे उसको, है ना। तो इसीलिए इसका आंसर बालक इन्फिनिटी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बालक इसको बताओ जल्दी से, फास्ट, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि which one of the following ray diagram is correct for the ray of light incident on a lens as shown in figure, है ना। ये कौन सा लेंस है बालक? कॉन्वेक्स है ना, ये वाला कॉन्वेक्स लेंस है। तो अगर रे यहाँ पर बालक फोकस है, focus two, focus one, focus two, focus one, focus two, focus one, focus two, तो यहाँ पर कौन सा रे डायग्राम जो है ना वो सही बनाया गया है, है ना, कौन सा रे डायग्राम जो है बालक वो सही बनाया गया है, जल्दी से इसका आंसर दोगे, फास्ट आंसर दोगे, है ना। देखो यार, फोकस से जब रे आता है तो रिफ्रैक्शन के बाद बालक वो पैरेलल हो जाता है, यानी जो लोग ऑप्शन नंबर बी टिक कर रहे थे वो बिल्कुल सही है, है ना। और इसी का उल्टा बालक, अगर पैरेलल आए तो रिफ्रैक्शन के बाद, देखो यार जब पैरेलल आएगा तो रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पार करेगा, और जब फोकस से होते हुए आएगा तो रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा। किसके पैरेलल? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, है ना। तो ये अच्छे से बालक रिवाइज करोगे। नेक्स्ट, इसका क्या है, इसका आंसर क्या है? कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस से बालक ये क्वेश्चन ला दिए, दो क्वेश्चन इसे आज हम कराएँगे। इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बता दो, हम तब तक इसको सॉल्व कर रहे हैं। देखो बालक, एक चीज को रिवाइज करा देते हैं, एक थ्योरी को। कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस में क्या होता है कि जैसे दो लेंस है, मान लो एक का लेंस, एक लेंस का पावर P1 है और दूसरे लेंस का पावर बालक P2 है, मान लो तीसरा भी लेंस है उसका पावर P3 है, है ना। तो ये तीनों लेंस को जिसका P1, P2, P3 power है, ये तीनों को अगर हम लोग कंबाइन कर दें, जोड़ दें, तो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का पावर क्या होगा, उसको मान लो हम PEQ बोलते हैं, पावर इक्विवेलेंट बोलते हैं, मान लो ऐसा। तो इसका जो वैल्यू आएगा ना बालक, ये सबके एडिशन के बराबर आएगा, ये सबके एडिशन के बराबर, मतलब इंडिविजुअल लेंस के पावर को ऐड कर दो, ऐड करने के बाद जो वैल्यू आ रहा है वो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का जो होगा, जो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस आएगा उसका वो पावर हो जाएगा, है ना। तो इस केस में दो लेंस है, two lenses of power plus three and minus one dioptre, है ना, आर प्लेस इन कॉन्टेक्ट, दोनों को कॉन्टेक्ट में रखा गया है। The focal length of the combined lens is, है ना, फोकल लेंथ क्या होगा, जो कंबाइंड लेंस आएगा उसका फोकल लेंथ बताना है। सबसे पहले पावर निकालते हैं कंबाइंड लेंस का, जो पावर होगा कंबाइंड लेंस का बालक वो हो जाएगा थ्री प्लस माइनस वन, यानी दोनों के इंडिविजुअल, इंडिविजुअल जो लेंस है दोनों का पावर ऐड कर दिया, कितना आ गया थ्री माइनस वन यानी कि टू आ गया, टू डायप्चर आ गया। मतलब कि जो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस है, जो एक लेंस बना दो लेंस मिला करके उसका पावर हम लोग निकाल दिए टू डायप्चर, ठीक है। पावर इज इक्वल टू बालक क्या, वन बाई एफ, है ना, और ये दिया हुआ है two dioptre is equal to one by F. हमको फोकल लेंथ निकालना है तो इसको उल्टा करेंगे, है ना, एफ इसको रेसिप्रोकल किए तो इसको भी रेसिप्रोकल वन बाई टू हो जाएगा ये, है ना, टू को रेसिप्रोकल करोगे तो वन बाई टू और इधर आ गया एफ, और इसका वैल्यू वाला आ जाएगा zero point five, zero point five आ जाएगा इस फोकस का वैल्यू मीटर में लेकिन आएगा। ध्यान रहे पावर जो है वो डायप्चर में रहेगा और फोकल लेंथ जब भी वहाँ से निकालोगे तो वो मीटर में निकलता है, मीटर में आएगा, तो ये मीटर में आया, बट ऑप्शन में देखो ये सेंटीमीटर में, और बोर्ड हमेशा सेंटीमीटर में ही ऑप्शन में दे रहा है इधर, है ना। तो इसको क्या करोगे, चेंज कर दोगे, सेंटीमीटर में कैसे चेंज होगा, ये तो बच्चों का खेल है बालक। 0.5 को अगर हम मल्टीप्लाई कर दें 100 से, यानी कि इतना मीटर था इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दे तो जीरो पॉइंट, सॉरी ये जो है ना ये, अ, 0.5 को 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो 50 सेंटीमीटर आ जाएगा, 50 सेंटीमीटर, ये वाला जो है वो राइट आंसर है बालक। तो जो लोग ऑप्शन नंबर सी टिक कर रहे थे बिल्कुल सही थे, बाकी सभी लोग गलत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बालक कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस है और जल्दी से बना लो। Next question combination of lens से ही, और इसको यार जल्दी से बना लो, फास्ट बनाओ। क्वेश्चन क्या है, two lenses of power 2.50 dioptre and minus three point seven five dioptre, यानी कि जो इक्विवेलेंट पावर आएगा कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का दोनों का एडिशन हो जाएगा, है कि नहीं बालक, दोनों का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा, इतना डायप्चर आ जाएगा। निकाल लिया जाए, देखो ये 2.50 और यहाँ पर 3.75 है, है ना, ये आ जाएगा minus one point two five, minus one point two five dioptre आ जाएगा। माइनस करोगे तो प्लस माइनस माइनस हो, माइनस हो जाएगा, है ना, इसको सॉल्व करोगे तो minus one point two five dioptre आ जाएगा। Power is equal to again वाला क्या, वन बाई एफ, है ना, यानी कि minus one point two five is equal to one by F, ये बात आया। फोकस निकालना है तो इसको रेसिप्रोकल करेंगे, ये भी रेसिप्रोकल हो जाएगा। क्या लिखेंगे बालक, focus is equal to one by minus one point two five, one by minus one point two five. कोई दिक्कत? अब बताओ नेक्स्ट क्या किया जाए। अब नेक्स्ट यहाँ पर बालक क्या किया जाए कि इस पॉइंट को हटाते हैं तो यहाँ पर बालक 100 आ जाएगा, 100 आ जाएगा, है ना। तो ये फोर टाइम, चार बार में 25 से 25 से, और ये बालक 5 बार में, यानी कि फोकस जो आया ना वो माइनस फोर बाई फाइव आया। फोकस बोल रहे हैं सॉरी, फोकल लेंथ जो आया इतना आया मीटर में आया। कभी कभी बालक फोकस मतलब फोकल लेंथ निकालने के बाद नेचर ऑफ लेंस भी पूछता है कि कौन सा लेंस था, है ना। तो ये तुम साइन से डिसाइड कर लोगे। जैसे देखो पिछला क्वेश्चन में क्या था कि जो फोकल लेंथ है ना वो प्लस में आया था, यहाँ पर प्लस में 50 आया था, है ना। तो प्लस में आने का मतलब क्या है, कौन सा लेंस है वो, अगर किसी लेंस का फोकल लेंथ जो है वो प्लस में आ जाए तो इसका मतलब वो कौन सा लेंस है, बताओगे जल्दी से? कॉन्वेक्स ना, वो कॉन्वेक्स लेंस होगा। और यहाँ पर देख रहे हो तुमको आइडिया लग रहा होगा कि जो फोकल लेंथ आएगा ना वो माइनस में आने वाला है, माइनस में आएगा। तो जो माइनस में आएगा वो कौन सा लेंस होगा? माइनस में कॉनकेव लेंस है ना, वो हो जाएगा बालक कॉनकेव लेंस। ये मीटर में है और अगेन तुमसे यहाँ पर बालक सेंटीमीटर में पूछा हुआ है, है ना, किसमें पूछा हुआ है बालक? सेंटीमीटर में। तो इसको चेंज कर लिया जाए, सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ता है? हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यानी कि minus four by five into बालक हंड्रेड, इतना सेंटीमीटर हो जाएगा। ट्वेंटी बार में और ट्वेंटी इंटू फोर यानी कि बालक माइनस एटी जो है, माइनस एटी आ गया। माइनस एटी इज what है ना, minus eighty is focal length, ये फोकल लेंथ है किसका? तो ये निगेटिव है ना भैया, निगेटिव है मतलब कौन सा लेंस? कॉनकेव लेंस। और कॉनकेव लेंस को बालक हम लोग डाइवर्जिंग लेंस भी बोलते हैं। कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन लो, अभी अभी जो बात बोले वही क्वेश्चन आ गया है ना, अभी अभी जो बात बोले उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। बोल रहा है a diverging lens, a diverging lens will produce, diverging lens यानी कौन सा लेंस? अभी अभी डिस्कशन हुआ, कॉनकेव लेंस है ना। डाइवर्जिंग जो लेंस है जो रे को डाइवर्ज कर दे है ना, लेंस विल प्रोड्यूस, क्या होगा ये चारों में से, क्या होगा बालक? ऑप्शन नंबर ए जो लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ऑलवेज अ वर्चुअल इमेज, ये हमेशा वर्चुअल इमेज ही बनाता है, है ना, हमेशा ये वर्चुअल इमेज ही बनाता है, रियल और वर्चुअल तो हो नहीं सकता है, है ना, ध्यान रखना। कॉनकेव लेंस जो है वो हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है, ये बात ध्यान रखना है। ये भी पी वाई क्यू था बालक, ये क्वेश्चन आया हुआ था। इस क्वेश्चन का आंसर क्या दोगे? इस क्वेश्चन का बाबू आंसर तुम क्या दोगे जल्दी से बता दो। क्वेश्चन में है you are given three media, तीन तुमको मीडिया दिया हुआ है, और बड़ा कर दे क्या इसको, देखो अब आराम से देखो इसको, देखोगे ध्यान से। You are given three media A B C, तीन मीडिया है, देखो मीडियम का प्लूरल जो है वो मीडिया हो जाता है, तो तीन मीडियम है ए बी सी। बोल रहा है ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, यानी कि मीडिया ए का जो, मीडियम ए का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.33 है, मीडियम बी का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.65 है और मीडियम सी का 1.46 है। The medium in which the light will travel faster is, light उसी में फास्ट ट्रेवल करेगा जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा। जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा बालक? <coughs> जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, जिसका ज्यादा होगा उसमें लाइट को स्लो चलना पड़ेगा, बेंडिंग उसमें ज्यादा होगा। तो यहाँ पर पूछा गया था the medium in which light will travel faster, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो लोग बोल रहे थे उनका आंसर सही है। बात क्लियर है ना, क्योंकि सबसे कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका है? मीडियम ए का, तो ये सही आंसर है, राइट आंसर है। चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताओगे तुम लोग, इस क्वेश्चन का बालक आंसर तुम लोग बताओगे। क्वेश्चन क्या है, दिख रहा है अच्छे से पूरा क्वेश्चन?
बड़ा है लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए अच्छे से पढ़ो, है ना, और इसका आंसर सही देने का कोशिश, कोशिश करो। देखते हैं कौन बच्चा सही बनाता है। A child is standing in front of a magic mirror. Magic mirror मतलब प्लेइंग मिरर जो है, है ना, प्लेइंग मिरर टाइप का एक है जिसमें अलग-अलग टाइप का इमेज बन रहा है सेम ऑब्जेक्ट का, सेम पर्सन का, है ना। तो एक चाइल्ड वहां पर खड़ा है मैजिक मिरर के बिहाइंड, है ना, नहीं फ्रंट में, मैजिक मिरर के फ्रंट में खड़ा है। He finds the image of his head bigger, अपने हेड का जो इमेज देख रहा, दिख रहा है ना, वो देख पा रहा है, वो बिगर दिख रहा है, है ना, बिगर देख पा रहा है। The middle portion of his body to be the same size, और मिडिल पोर्शन को बालक वो सेम साइज का देख रहा है। And that of the leg is smaller, उसका जो लेग है ना वो उसको स्मॉलर दिख रहा है। ठीक है भैया, बोल रहा है which of the following is the order of combination of the magic mirror from the top. Top से, टॉप से कौन सा इसमें से कॉम्बिनेशन यहां पर तुमको सही लग रहा है? माथा जो है उसका, जो मुंडा है, मुंडी, जो उसका मुंडी है वो जो है ना वो बिगर है, बिगर इमेज उसका बन रहा है। और जो मिडिल पोर्शन उसका बॉडी का है वो जो है सेम साइज का बन रहा है, यानी कि पक्का उस प्ले, वो जो मिरर का कॉम्बिनेशन है उसके बीच में अगर सेम साइज का बन रहा है तो पक्का प्लेन मिरर होगा। तो बालक देखो बीच में प्लेन मिरर होना चाहिए, ये दोनों ऑप्शन में से कोई ना कोई सही है, ये दोनों ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता है, है कि नहीं है? बीच में प्लेन मिरर होगा तभी तो सेम साइज बनाएगा, प्लेन मिरर तो सेम साइज का ही तो बनाता है इमेज, है ना। अब आगे देखते हैं, लास्ट वाला जो मतलब नीचे वाला जो पार्ट है, लेग जो है वो स्मॉलर है, स्मॉलर बना रहा है। तो तुमको हम बता दे, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना बालक, कॉन्वेक्स मिरर जो है, मिरर का यहाँ पर गेम है, मिरर के बारे में बोला गया है। कॉन्वेक्स मिरर जो है, कॉन्वेक्स मिरर वो हमेशा डिमिनिश साइज का ऑब्ज-, इमेज बनाता है, बनाता है ना, छोटा इमेज बनाता है। लार्जर इमेज बना कौन बनाता है, कौन बना सकता है? कॉनकेव मिरर, ये ध्यान रखना। कॉनकेव मिरर जो है वही लार्जर इमेज बना सकता है, लार्जर इमेज ऑब्जेक्ट से बड़ा, ऑब्जेक्ट का जो साइज है उससे बड़ा इमेज कौन बना सकता है? Concave mirror. ये बात एकदम ध्यान रखना, वो जो एनसीईआरटी में जो छह पॉइंट दिया हुआ है उसके बारे में एक बॉक्स में, उसको अच्छे से ध्यान रखोगे तो देखो कॉनकेव भी डिमिनिश बनाता है लेकिन कम बनाता है। जितना दूर ऑब्जेक्ट होगा, ध्यान से सुनना, जितना दूर ऑब्जेक्ट होगा उतना छोटा इमेज बनेगा कॉनकेव मिरर के केस में। सेंटर के पास आओगे सेम साइज बनेगा, और सेंटर से नजदीक जाओगे बड़ा साइज बनेगा, है ना। तो बड़ा इमेज कौन बनाएगा? कॉनकेव। और बड़ा जो है ना वो हेड को बड़ा दिखा रहा है, यानी कि सबसे पहले सबसे ऊपर उस combination of lens, combination of mirror में सबसे ऊपर जो मिरर होगा वो कॉनकेव होना चाहिए, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी जो लोग बता रहे थे उनका आंसर बिल्कुल जो है सही था। पहले कॉनकेव होगा क्योंकि बड़ा इमेज बन रहा है मुंडी का, उसके बाद प्लेन क्योंकि सेम साइज का, और उसके बाद कॉन्वेक्स क्योंकि छोटा कौन बनाता है, कॉन्वेक्स बनाएगा। चलो जी next, next question. Next question बहुत इंपॉर्टेंट है बालक, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से क्वेश्चन है ये, इस टाइप का आजकल पूछ रहा है, ध्यान से देखोगे।
और पूरे फोकस के साथ इसे सॉल्व करोगे। क्वेश्चन में ये था कि figure shows a ray of light as it travel from medium A to medium B. Medium A इस साइड है, यहाँ से बी मीडियम में लाइट जो है वो ट्रेवल कर रहा है, है ना। Refractive index of the medium B relative to medium A, यानी with respect to medium A. Medium B का तुमको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताना है, मीडियम बी का refractive index with respect to क्या, मीडियम ए। सबसे पहले हम बना रहे हैं, तुम भी बना करके कमेंट करते रहोगे। देखते हैं कौन इसे फास्ट बना करके कमेंट करता है। ट्रिग्नोमेट्री का भी थोड़ा सा नॉलेज तुम्हें होना चाहिए। देखोगे ध्यान से, हम क्या बोल रहे थे कि बालक देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम लोग ऐसे शो करते हैं, refractive index of B with respect to A हम लोग ऐसे लिखेंगे। और इसका मतलब होता है बालक, इसका फॉर्मूला हम लोग पढ़े थे sine angle I by sine angle R, sine angle I by sine angle R, मतलब कि जो इंसिडेंट एंगल है मीडियम ए से यहां पर जा रहा है, मतलब ए से बी में ट्रेवल कर रहा है, तो इंसिडेंट एंगल वाला कितना हो गया 60 डिग्री, और रिफ्लेक्टेड एंगल कितना हो गया बालक 45 डिग्री। इसी का अगर हम लोग रेशियो ले ले साइन के साथ तो बालक यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकल जाएगा। तो हम लोग इसे बना लेते हैं। देखो साइन कितना बालक, साइन यहाँ पर आई कितना था 60 डिग्री था, है ना, 60 डिग्री, तो साइन 60 बाई साइन कितना बालक 45 डिग्री, ये इसका जो है आंसर आ जाएगा। बट ऑप्शन में सॉल्व करके दिया हुआ है, कभी-कभी ऑप्शन में ऐसे भी देता है, है ना। तो इसका वैल्यू लिख लिया जाए बालक रूट थ्री बाई टू और डिवाइडेड बाई साइन 45 का वैल्यू वन बाई रूट टू, है ना। तो देखो यहाँ पर root three by two into, देखो एक बात है ध्यान से देखो, यहाँ पर हमको रूट टू को कैंसिल करना है तो इस टू को बालक हम root two into root two लिख सकते हैं ना। देखो तो टू को root two into root two लिख सकते हैं, कोई दिक्कत है, एक ही बात है। और यहाँ पर इंटू कर दिए तो ये रूट टू ऊपर चला गया बालक, रूट टू बाई वन आ गया, ये और ये बालक कैंसिल हो गया, रूट टू और रूट टू कैंसिल हो गया, ये डिवीजन था इसीलिए ऊपर कर दिए। अब बताओ root three by root through, root three by root two इसका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए। जो लोग बता रहे थे यार वो बहुत बढ़िया से पढ़ रहे हैं, उनका तैयारी, तैयारी जो है वो बहुत बढ़िया चल रहा है, ऐसे ही लगे रहिए, जो इसका ऑप्शन नंबर ए बता रहे थे। और जो लोग ऑप्शन नंबर बी और सी और डी बता रहे थे, अनुलोम विलोम करिए और मन लगा करके पढ़िए। ध्यान से देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा जल्दी से बताना। हाँ बड़ा तो है बट ध्यान से सुनो, बड़ा तो है बट जरूरी है इसीलिए इंक्लूड किए हैं इसको। पढ़ो, ऐसा क्वेश्चन बालक आजकल आ रहा है, डेढ़ किलोमीटर का क्वेश्चन आजकल आ रहा है, है ना। टू बिग मिरर, दो बड़ा मिरर है बाबू, एक ए है और एक बी है, are fitted side by side on a wall. Side by side कहने का मतलब क्या है हम तुम्हें बता दे रहे हैं, मतलब एक अब इधर तुम दीवार थोड़ी देख रहे हो कि हम तुमको समझाए। साइड बाय साइड मतलब तुम ऐसे देखो, एक मिरर यहाँ लगा हुआ है तो एक मिरर इसके अपोजिट नहीं लगा, ऐसे लगा है, ऐसे ऐसे लगा है। ध्यान से सुनो, एक मिरर इधर लगा है तो एक मिरर इस पर लगा है, इस पर, इस पर। इसको बोलते हैं साइड बाय साइड अरेंजमेंट। इस तरीके से मिरर यहाँ पर लगा हुआ है, है ना। मतलब बोल सकते हो दोनों मिरर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, इतना तुम समझ सकते हो, है ना। Two big mirror A and B are fitted side by side on a wall. A man is standing at such a distance from the wall that he can see the erect image of his face in both the mirror. मतलब कि एक आदमी जो था वो इस तरीके से खड़े था उस, दो, उस दोनों के फ्रंट में, वो दोनों मिरर के फ्रंट में वो इस तरीके से खड़ा था कि वो अपना इरेक्ट इमेज देख पा रहा था, है ना, अच्छे से देख पा रहा था। When the man starts walking towards the mirror, जब मैन जो है ना वो मिरर के टुवर्ड्स जब चलना स्टार्ट किया, है ना, he finds that the size of his face in mirror A goes on increasing. वो देख रहा है ना कि उसका जो साइज है, उसका जो इमेज का साइज है वो बढ़ने लगा, इंक्रीज करने लगा। किस में? मिरर ए में। बोल रहा है, uh, goes on increasing but that in mirror B remains the same. और मिरर बी जो लगा हुआ था उसमें उसका इमेज सेम ही रहा, नज़दीक भी जा रहा है तो उसका इमेज सेम लग रहा है, लेकिन एक में क्या हो रहा बालक, एक में उसका इंक्रीज हो रहा। बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा? तुम लोग में से कौन इसका राइट आंसर बता सकता है? जल्दी से दिमाग लगाओ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एक बार क्वेश्चन को फिर से पढ़ो और जल्दी से इसका आंसर बताओ। और कोशिश करो यार कि हर एक क्वेश्चन को सही ही बताओ। जल्दी बताना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है बट ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सही क्वेश्चंस बनाने का प्रैक्टिस करना, कि ज़्यादातर क्वेश्चन तुम सही बना लेते हो, है ना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हम बताएँ अगर, तो यार मिरर बी जो है ना, मिरर बी उसमें सेम रह रहा है इमेज का साइज, जितना ऑब्जेक्ट का साइज उतना इमेज का साइज, साइज जो है, इ-, इसका मतलब ये है कि मिरर बी जो है बालक वो पक्का भगवान कसम प्लेन मिरर होगा, क्योंकि प्लेन मिरर में ही क्या होता है, सेम साइज का इमेज बनता है, है कि नहीं है। तो यहाँ पर देखा जाए कि बी किसमें प्लेन दिख रहा है, कौन से ऑप्शन में, सी में दिख रहा है बालक, ध्यान से देखो, बी इज प्लेन। जो मिरर बी था उसमें सेम साइज का इमेज बन रहा था, इसीलिए हम बोले कि उसको प्लेन होना पड़ेगा। अब बात है कि मिरर ए को भी चेक कर लिया जाए। बोल रहा था कि जैसे जैसे नजदीक जा रहा है इमेज उसका बड़ा बन रहा है। आज ही के वीडियो में डिस्कस हुआ कि कॉन्केव मिरर में जैसे जैसे हम लोग नज़दीक जाते हैं मिरर के टुवर्ड्स हम लोग का इमेज बड़ा बनता है, इंक्रीज होता है इमेज का साइज, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी जो लोग बता रहे थे यार, अगेन हम बोल रहे हैं कि यार तुम लोग बड़ा बढ़िया से पढ़ रहे हो, लगे रहो। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बउआ बता दो तो मान जाए, क्योंकि ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। Which of the given is not true of an image formed by a plane mirror. Plane mirror के द्वारा जो इमेज बनता है, प्लेन मिरर के लिए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, है ना, which is, is not true. देखो इट इज इरेक्ट, सही बात, इट इज वर्चुअल, सही बात, इट इज डिमिनिश्ड, गलत बात, है ना, it is at the same distance, uh, as the object, ये भी सही बात, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो लोग बोल रहे थे ना सही है उनका। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका क्या आंसर होगा जल्दी से बता दो। इसका आंसर बचवा क्या होगा हमको बताइबा का, जल्दी से बताओ, है ना। क्वेश्चन क्या है? A ray of light passes from a medium X to another medium Y. No refraction of light occurs if the ray of light hits the boundary of medium Y, है ना। देखो इस तरीके से एक लाइन है, यहाँ पर X मीडियम है, यहाँ पर Y मीडियम है, एक, एक लाइट रे जा रहा है ऐसे, एक लाइट रे जा रहा है और यहाँ पर कोई रिफ्रैक्शन नहीं शो हो रहा है, है ना, नो रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन का मतलब यहाँ पर बेंडिंग नहीं हो रहा है लाइट का, लाइट जैसे आ रहा था वैसे ही जा रहा है। बोला जा रहा है कि मतलब कि the boundary of medium Y at an angle of, इसमें से कौन सा एंगल पर वो इंसिडेंट कर रहा होगा ये तुमको बताना है। इनमें से कौन सा एंगल पर वो इंसिडेंट कर रहा होगा। इंसिडेंट कर रहा मतलब समझ रहे हो ना, एक्स में, एक्स में किस, मतलब इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर बाउंड्री पर वो किस एंगल से इंसिडेंट कर रहा होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत बार आया है और याद कर लो, परपेंडिकुलर होगा तभी ये केस होगा, है ना। परपेंडिकुलर के अलावा अगर कुछ करोगे तो जरूर बेंड होगा। परपेंडिकुलरली अगर रेयरर से डेंसर या डेंसर से, अ, रेयरर ले जाओ, परपेंडिकुलर अगर इंसिडेंट कराया जाए तो वो लाइट रे सीधे पार कर जाता है। तो ये बात तुमको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये भी पीवाई क्यू है बालक, एक बार आया था, एक बार आया था और आजकल ऐसा क्वेश्चन आने का ज्यादा चांस है, इसे ध्यान रखो। A hole is made in a convex lens, convex lens है, है ना, कॉन्वेक्स लेंस है और इस लेंस में बालक होल कर दिया गया तो क्या होगा? A hole appear in the image, तो जो इसका इमेज बनेगा उसमें होल दिखेगा, है ना। इमेज साइज डिक्रीज, इमेज का साइज डिक्रीज कर जाएगा, है ना। Image intensity decrease, image intensity decrease का मतलब इमेज उतना क्लियर नहीं बनेगा, इमेज इतना उतना क्लियर नहीं बनेगा, इसका मतलब लाइट रे कहीं ना कहीं ऑब्जर्व हो रहा होगा, है ना। और नो चेंज, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, होल कर दो कुछ भी कर दो कोई चेंज नहीं आएगा। जो लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं ना, गलत है, बिल्कुल गलत है। ए बता रहे हैं वो भी गलत है, बी बता रहे हैं वो सही नहीं है, वो भी गलत है। ऑप्शन नंबर सी वाले बिल्कुल सही है, इमेज इंटेंसिटी डिक्रीज, ये याद कर लेना है ना, ये पीवाई क्यू और बालक आ सकता है, इसीलिए इसे रट जाओ तो ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बालक, इसका आंसर क्या होगा बताओगे? इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन है, in which of the following the image of an object placed at infinity will be highly diminished and point size. Infinity पर अगर ऑब्जेक्ट हो तो उसका इमेज जो बनेगा वो बहुत ही छोटा बनेगा। इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, किस मिरर में छोटा बनेगा, हाईली डिमिनिश किसमें बनेगा? कॉनकेव मिरर में केवल, कॉन्वेक्स मिरर में केवल, कॉन्वेक्स लेंस में केवल, concave mirror, convex mirror, concave lens and convex lens, चारों में। जो लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं ना, गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, सही जो है ये है, ये दोनों बालक तीनों गलत है। ऑप्शन नंबर डी जो लोग बता रहे थे बालक, उनका आंसर बिल्कुल ही सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बता दो इसी बात पे, बहुत ही आसान है, है ना, बहुत ही आसान है, इसका आंसर बता दो। अरे रुका हो, हाँ, the law of reflection hold goods for, है ना, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन किसके लिए सही है? प्लेन मिरर के लिए केवल, कॉनकेव मिरर के लिए केवल, कॉन्वेक्स मिरर के लिए केवल, all mirror irrespective of their shape. जो लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं या सोच रहे हैं बताने के लिए, वो लोग बिल्कुल सही हैं। Option number D is the right answer, इसको ध्यान रखना। कोई दिक्कत बालक? अब इस क्वेश्चन का आंसर कौन बताएगा? इस क्वेश्चन का बालक आंसर जो है वो कौन बताएगा? बड़ा ही आसान है, बड़ा ही आसान है। पावर ऑफ लेंस से रिलेटेड हम लोग बहुत सारा क्वेश्चंस बालक कर लिए हैं, तो इसका आंसर बता दो हमको जल्दी से, क्या होगा? A lens has a power of 0.5 dioptre, तो वो कौन सा लेंस है और उसका फोकल लेंथ कितना होगा, है ना। तो देखो यार, power is equal to one by F होता है, आज ही बताए थे 0.5, आज ही बताया क्या यार, तुम ये तो जानते ही होगे ना, वन बाई एफ, बात क्लियर है। अब देखो इसको फोकस अगर निकालना हो तो इसको रेसिप्रोकल करोगे, ये भी रेसिप्रोकल हो जाएगा one by zero point five, point हटाओगे यहाँ टेन आ, मतलब एक जीरो आ जाएगा, ये दो बार में, यानी कि फोकल लेंथ जो है ना बालक वो 2 मीटर आ जाएगा, 2 मीटर आ जाएगा। बट ये प्लस आ रहा है, प्लस क्या बताएगा? प्लस बताएगा कि वो जो लेंस है वो कॉन्वेक्स लेंस है। कौन सा लेंस है बालक? कॉन्वेक्स लेंस है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो बता रहे थे, सॉरी सॉरी सॉरी, ये तो कॉन्केव है ना, कॉन्वेक्स कहाँ गया भैया, यहाँ है। ऑप्शन नंबर बी जो लोग बता रहे हैं वो बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर जो फोकल लेंथ है बालक वो प्लस आ रहा है, प्लस टू मीटर आ रहा है, प्लस टू मीटर आ रहा है मतलब फोकल लेंथ, इसका मतलब है ये कि वो लेंस जो है वो कॉन्वेक्स लेंस होगा, क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो पॉजिटिव होता है। कोई दिक्कत? तो यार इस तरीके से आज भी हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कुछ किए। अगर इस तरीके से तुम रेगुलर इसे करते हो, है ना, पूरे एनालिसिस के साथ करते हो, पहले चैप्टर्स को पढ़ के आते हो, है ना। तो यार बहुत बढ़िया तैयारी हो जाएगा तुम्हारा, क्योंकि ये सब बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस है, है ना। जरूर इसमें तुमको दो तीन चार आसान लगा होगा, है ना, आसान भी डालना पड़ता है दो तीन चार, लेकिन ज़्यादातर मेरा कोशिश जो रहता है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तुमको दिखाना होता है। वो चारों क्वेश्चन जो आसान भी तुमको लगा वो भी इंपॉर्टेंट है, वो आया हुआ है। कई एक बार आसान होता है और हम लोग गलत कर देते हैं, तो ये सब गलतियाँ तुमको नहीं करना है। बात क्लियर है ना। फिर हम लोग लाइट का बालक न्यूमेरिकल वाला एक लाने वाले हैं, हम वीडियो लाने वाले हैं, उसमें केवल इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स होगा, लेकिन वो केवल बोर्ड के लिए, एनटीएसई के लिए नहीं। एनटीएसई के लिए अलग सेक्शन बनेगा, इसमें केवल बोर्ड के लिए होगा। जो इंपॉर्टेंट हमको लग रहा है किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है, मैग्निफिकेशन से रिलेटेड आजकल लाइट से ज़्यादा बोर्ड क्वेश्चन पूछ रहा है, मैग्निफिकेशन के साइंस से रिलेटेड ज़्यादातर कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन बना रहा है, वो सारा हम लोग डिस्कस करेंगे। और बालक मैथ्स में अब ट्रायंगल स्टार्ट होने वाला है। ट्रायंगल पढ़ने के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट है कि थोड़ा सा बेसिक ज्योमेट्री तुमको मालूम होना चाहिए, और I hope बालक तुमको अच्छे से मालूम होगा, क्योंकि नाइन्थ तुम पढ़ के आए हो, तो नाइन्थ वाला जो भी तुम्हारा ज्योमेट्री पोर्शन था वो थोड़ा बहुत उसमें रिक्वायरमेंट उसका है, तो वो थोड़ा सा रिवाइज करके रखोगे। वैसे अगर नहीं रिवाइज है, शॉर्ट में रिवाइज करना चाहते हो तो इस चैनल पर एक playlist बना दिए हैं बेसिक ज्योमेट्री करके, वहाँ जा करके रिवाइज कर सकते हो। मिलते हैं बालक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, बाय।